और चलिए शुरुआत करते हैं अंतर्राष्ट्रीय खबर के साथ, जो कि ब्रिटेन की है। ब्रिटेन में आम चुनाव के बाद मतगणना जारी है। शुरुआती परिणामों में सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी को बड़ा झटका लगा है। अब तक घोषित नतीजों में विपक्षी लेबर पार्टी काफी आगे चल रही है। उसने अब तक 109 सीटें जीत ली हैं, जबकि कंजर्वेटिव पार्टी को अभी तक केवल 14 ही सीटें मिली हैं। 650 सदस्यों वाली संसद में किसी भी दल को बहुमत के लिए 326 सीटों की जरूरत है। वहीं मतदान संपन्न होने के फौरन बाद जारी एग्जिट पोल में भी लेबर पार्टी की बड़ी जीत की भविष्यवाणी की गई है। इन सर्वेक्षणों में लेबर पार्टी को 410, कंजर्वेटिव पार्टी को 131 और लिबरल डेमोक्रेट्स को 61, जबकि रिफॉर्म यूके को 13 सीटें मिलने का अनुमान जताया गया है। बाकी सीटें अन्य के खाते में जाने की भविष्यवाणी की गई है। परिणामों में लेबर पार्टी की बढ़त बरकरार रही और एग्जिट पोल सही साबित हुए, तो पार्टी के नेता कीर स्टार्मर ब्रिटेन के अगले प्रधानमंत्री होंगे। एग्जिट पोल सामने आते ही कीर स्टार्मर ने उनकी पार्टी पर विश्वास जताने के लिए मतदाताओं का आभार जताया। वहीं कंजर्वेटिव पार्टी के नेताओं ने इसे अपनी पार्टी के लिए मुश्किल घड़ी करार दिया।